नमश्कार, जैसे एलसी, हाँ पे सब कैसे हो, हाँ तो बच्चो जैसा कि आप जानते हो आपके अपने सी एलसी ने फिजिक्स पंच के नाम पे, इसका बीच में नाम हमने रिवाइज फिजिक्स इन फोर्टी आउर किया लेकिन बच्चों ने का बहुत मज़ा नहीं आ रहा है इसका तो पंच नाम जुबान पे तो इसका नाम पंच रखो, तो यह पहले से बनावा है, तो यह आज सुबे फैसला हवा तीन जूर को कि इसका नाम वापस पंच रखा जाएगा, बात कुछी और 20 टोपिक है, फिजिक्स पंच के नाम पे कहेंगे इनको, ठीक है डियर, ए से 2019 तक के दे चुके, इन सब को आप डंग से वीडियो देख लेते हो, उसके बाद, चार जून 2020 से सुरू होने वाली डेली टेसरी आप स्टार्ट करके इमान दरिश दे लेते हो, तो मैं नहीं मानता कि फिजिक्स में आप 160 से कम नंबर लाने की इस्तितियम का भी रहोगे, मैं उनके बात करना हूँ, जो 900 नंबर में खड़े हैं, वो 150, 160 तक नंबर ला सकता है, ठीक है, तो आज हम 3 जून आज, क्यों वाई, आज 3 जून को वीडियो सुट करने जा रहे हैं, ये 5 नाम तो है, रिवाइज नीट फिजिक्स प्रनाम चेंज कर दिया, पंच ये इडियो आपके पास आचुके हैं, एक से छे मैंने खुद अपलोड किये थे, पिर 7, 8, 2 हमारे साथी, 7, 8, 9, मेरे सुटेंट भी रहें, किसोर सिंग जी, आज फेकल्टी भी उन्हों नी किये, फिर हीट कल दस्वा मैंने किया, आज 11 मैं फिर सुरू करने जा रहा हूँ, आ आपका आगया, KTG और Thermodynamics, शुरू करें बाई, तयार हो सब लोग, ओके, आजाओ डियर, फिर से कह रहा हूँ, हमने इसका नाम वापस फिजिक्स पंची करने बच्चों के डिमांड पे, कि बहुत जुमान पर आ चुका है, ओके, एक बात और सुन लो, जो भी वे हैं, वाटसप ग्रूप क्या है, यदि आप किसी भी स्टूडेंट को वाटसप ग्रूप पे जुड़ना है, आप चाहिए CLCN है, चाहिए non CLCN है, तो आप क्या करें, अपना नाम, नीट, अपना वाटसप नंबर, लिखके, मेरे नंबर पे वाटसप कर दें, 9928730088, औ वहां दोस्तों, इन सारे पंच की PDF फाइल भी हम लोग 6 जून को डिस्पले कर रहे हैं, क्लियर, अपना नाम, अपना CLC रोल नंबर, और आप CLC के बच्चे नहीं हैं, तो नोन CLCN, अपना नाम, नीट, CLC रोल नंबर, या नोन CLCN, और वाटसप नंबर, जिस पे आपको यह मैटर जो है, यदि आप वाटसप ग्रूप में नहीं जुड़े होएं, तो जुड़े होएं हैं, तो आपके बस मैटर आए रहा है, बाकि आप जानते हो, CLC सेकर हमारा यूट्यूब चैनल है, जहां सौरा मैटर पड़ा है, प्रिविएस, पूरी फिजिक्स, पूरी के से स्टार्ट हो रही है, जही मैने के लिए भी और मेडिकल के लिए भी, पका जी, आओ सुरू करें, क्यूशन नमबर वन, आजा बया, मस्ट क्यूशन, पगवान ने चाया तो 26 जुलाई का प्रसन दोस्तों है, जो को क्या होता है, इस प्रसन को पढ़ लिया, ओके, रीड क जोटी सी है, पी प्रेशर है, वी वोल्यूम है, आर गेस कॉंस्टेंट है, टी टेम्परिचर है, यहां भी एक एन है, यहां भी एक एन है, लड़के, लड़के पंगा रहे हैं, दोस्तों आर के साथ जो एन है, वो मोल को बताता है, के के साथ जो एन है, वो नमबर ओफ मोल प्रिकुल्स बताता है यह अनू की संक चाँ बताता है यह मौल की संक चाँ बताता बस इतन', फरक है और ग्रांट बowned लो जब जब के आएगा तब तब N आएगा molecule वाला, जब जब R आएगा तब तब N आएगा दोस्तो number of mole वाला, बोलो हाया ना ओके, इसको मिटा दूँ अब देख, इस person को सुरू करने से पहले, एक master formula है, PV equal to NRT किसके लिए? idle guess के लिए, ओ लड़के, किसके लिए? idle guess के लिए, real guess पे लागू, नहीं होगा, अलग होता हूँ होता अलग होता जानते हो, पर हमारा slave किसके लिए है, पूरा? idle guess के लिए, but real guess तो पढ़नी पढ़नी है, बसके real guess क्या है, उसका एक formula याद करना है और बस इतना एक कुछ नाता है वहाँ पे एक constant A है, एक constant B है, उस A और B की अपसे वो अक्स डाइमेंशन पूछ लेता है चलो वो पूछ लो वो भी क्या है? वो समय करने वे, आप सम जानते हों तो P पलस A अपोन V स्काइर, V माइनस NB इक्वल टू, and ठादो V माइनस V इक्वल टू R T P पलस A अपोन V स्काइर, V माइनस V इक्वल टू R T इस फोर, आइडिल गेस इस फोर, रियल गेस यह आइडिल गेस के लिए, रियल गेस के लिए यहां तो set है, A की डाइमेंशन क्या है और V की डाइमेंशन क्या है, यह बहुत पार एक्वल एक्वल टू R T अब आपका जो प्रशन दिया है, यह क्या कहता है साब यह एक नियम की किसी और की पाल ना कर रहा है बस दहन चाओं क्लास, एक अक्स्ट्रा रूल को फोलो कर रहा है अगला साब कहता है, एक गुबारे में गेस बरी हुई है जो फैल रही है, और क्या है, वो इस अक्स्ट्रा नियम की पाल ना कर रहा है बस दान चाओंगा, इस अक्स्ट्रा रूल को वो फोलो कर रही है ठीक है डियर, तो अगला कहता है, अंदर का टेमपरेचर तो एक तो टेमपरेचर ची ए, फैल रही है, इसलिए वी ची ए, तो दोस्तों यहां से पी गाइब कर देते है हलो, क्यों पी गाइब किया गुबारा फैल रहा है, तो वीक चेंज हो रहा है टेमपरेचर, अगला मुझसे पूछ रहा है, तो कहीं प्रेसर की बात नहीं कर रहा ना प्रेसर की बात नहीं कर रहा है बेटा जी तो पी वी की पावर टू बाई थ्री इक्वल टू के नियत को मैं क्या बोल दू, के कॉंस्टेंट कर देता हूँ एक तो मेरे को पी गाइब करना है, आजा पी वी क्वल टू क्या है रहा है एन आर टी अपॉन वी, बैस इसको पुट कर दे, तो पी वी क्या हो गया एन आर टी अपॉन वी, वी की पावर टू बाई थ्री, तो लो के मतलो क्यों के कॉंस्टेंट कर दे, यह मालो की आपका यहाँ, एस है क्यों के के बिना मतल कर सकता है अब तो खुद देख, एन कॉंस्टेंट, आर कॉंस्टेंट, यह वी की पावर वन तो यह टी की पावर तो वन है ये V की पावर 2 by 3 माइनस 1 करोगे तो T की पावर क्या बचगी रहे माइनस 1 by 3 equal to क्या आ गया S बोल बोल V की पावर उपर क्या है 2 by 3 ये उपर जाएगा माइनस 1 तो क्या बचेगी माइनस 1 by 3 ठीक है डियर तो आपके सामने एक डिरेशन बन गया T V की पावर माइनस 1 by 3 equal to S, ओ भाई, S कोण है constant है, अब तो खुद देख रहा है तो T डिरेक्ट पर पोस्टल क्या आ गया V की पावर 1 by 3 साफ साफ है, दोस्तो अगला कह रहा है गुबारा expand हो रहा है, गुबारा फैल रहा है volume बढ़ेगा, तो दोस्तो temperature बढ़ेगा तो तेरे सामने सामने इसका answer आ गया, इसका temperature बढ़ता है गुबारे के अंदर का ताप है बढ़ता है, दोस्तो answer नमर एक हो गया हो गया, thank you question नमर दो मतलब, मतलब गजब question का collection है यार आप पड़ो क्या question है अग्रासाब कहता है P और V के बिचकरव है दोस्तो लेकिन हमने तो आस तो क्या पड़ा है P और V के बिचकरव ऐसे होता है वो तभी होता है जब T constant है, ये कहता है T1 है, ये T2 है और ये T3 है, हम अच्छे तरह जानते है, T3 है वो T2 से बढ़ा है और सबसे बड़ा कोण है इसका फंड़ा होता ना, P और V के बिचकरव खहसते है तो जो करव जता दूर होता है उसका उतना टेंपरेचर ज़्यादा होता है तो सब बढ़ा T3 है, उस च्छोड़ा T2 है वैसे T1 है, देखने तो संक्रव हो गया बैस, कोई दिक्रत नहीं देख डियर, ए, एकाम कर ये तेरा V है, ये तेरा P है एक, मैं ऐसे तेरो तीन कराव खहसते है जान देख लास ठीक है, अब तेरे को A से B चलना है थोड़ा पैन को चेंज कर लेते है अब तो A से B चलने, कैसे कहीं से ऐसे तू कहीं A से B चलना है ऐसे A से B चलना है इसको A कह दे, ठीक है डियर और इसको तू B कह दे इसको तू C कह दे सुर्जी, B तो ये करना पड़ेगा A, इसको आप X कह दो A से X पे आया X से B पे गया, अब तू खुद देख पहले X पे है ये कोणा तेरा T3 है ये कोणा तेरा T2 है ये कोणा T1 है, पहले कहा है देखिए, ऐसे एक से दो की और आ रहा है एक से दो की और आ रहा है तो पहले टिमपरेचर बढ़ रहा है फिर वापस तेरे सामने ये दो से एक की और आ रहा है, तो पहले बढ़ता है चीज़ दिकर दी, तो दोस्तो आप इस करव के बीच ऐसे लाइन खेंस लें, तो आप फुद देखो दोस्तो, यह स्पोज पे ऐसा नहीं है क्या, तो यह स्टार्ट कहां से बाता, T1 से, और किस पर आ गया, T2 पर आ गया, T2 पर गया, T2 टीवन से बढ़ा है, तो पहले यह सामने आ गया, यह दोस्तों, ग्राफ सोल्ड करने का पैटरन होता है, क्लियर, ओके थेंग्यो, हाँ पतिलो, क्यूशन दो हो गया, इसका एक पैटरन और भी है, देखो वो क्या है, आप ऐसा करो, खाली करो, पेज खाली करो, देखो डियर, इसका एक तरह का यह है, यह वी, यह पॉइंट कोन है, टू वी, यह कोन है, पी, यह कोन है, टू पी, यह पॉइंट क्या है, ए, यह पॉइंट क्या है, बी, अगला ए से बी आ रहा है, इस पॉइंट को अक्समाल रहे है, ठीक है, अब एक फोमला तू जानता डियर, कि पी वी इकुल टू क्या होता है, NRT तो तू खुद देख P equal to क्या हो गया P V ये तो constant है तो एक बात धान सुनना ये A point है ना A point पर तो A point पे P कितना है रहे 2P और V कितना है V तो A point पे कितना इसके value क्या हो गया 2P V तो B point पे आजा तो B point पे P ये तो है P ये कितना है 2V तो तो तुरह कितना हो गया 2P V अब तो A point पे आज A point पे बीच में ले तो इसका बीच कितना है एक और दो का बीच कितना होगा इसका value 3 by 2 इसका कितना होगा 3 by 2 तो आप देखो A point पे क्या है 3V by 2 3P by 2 This is 9 by 2PV 9 by 4 2 to 4 9 by 4 तो 9 by 4 अब दोस्त जादा है तो देखो यहां भी कोई चीज 2 है और यहां भी कोई चीज 2 है और यहां दोस्तों कोई चीज 2 से बड़ी है तो common sense की बात है पहले बड़ी फिर गटी और बोल clear थैंक्यू दोस्तों यह फिर एक नया फॉर्मूला आगया पहले दो कुशन ग्राप पे आए पहले पड़ी अब दोको बहुत राक्षिशन है the ratio of average translation kinetic energy to rotational kinetic energy और फिर डाइटोमिक मोली की दर दोस्तों इस कुशन पर जाने से पहले सबसे पहले आपको degree of freedom की बात करने पड़ेगी यदि monotomic case है तो एप की वेली होती है 3 जि एक परमानी में case है तो उसकी स्वत्तनता कोटी कितने होती है 3 अब diatomic है तो diatomic ही 5 होती है पर 5 दिलिखेंगे अपने अपने 3 प्रस 2 लिखेंगे 3 तो अमेस्था क्या आज़ी नहीं है 37 तरण जो क्या कहते अंग्लिशन पे ट्रांस्टेशन दो कोड होगी लोटेशनल अब try पे तुम आता है तो try पे दोस्तो 7 भी होती है और 6 भी होती है तो 7 को लिखते है 3 प्लस 2 प्लस 2 और 6 को लिखते है 3 प्लस 3 या पूरे काम आया करें सुन एक प्रमाणी में गेस है तो degree of freedom 3 डायेट में गेस है तो degree of freedom 5 तो 3 प्लस 2 3 ट्रांस्टेटरी 2 रोटेटरी try है तो try में दोस्तो 7 भी है 6 भी है कैसे आप देखो देखो दोस्तो ये भी try है ये भी try है ये भी 3 प्रमाणी है ये भी 3 प्रमाणी है डाचा बदल गया न तो फंडा है सिदे में तो 7 होती है टेडे में 6 होती है अंगरी जी सुन ले भया स्टेट में 7 है तो अपना आप 6 ये 7 कैसे है 3 तो कौन है fix है कौन है translatory 2 rotational 2 vibrational इसमें 3 प्लस 3 3 तीन translatory और 3 rotatory दोस्तों ये vibrate करेगा ये vibrate है नहीं करता है बात में पढ़ रही है भी सिदे में ब्हस याद हो गया बोलो बोलो है न ये डिग्री ओ freedom की बात हो गई एक परमानी में की 3 die की 5 distribution नियम से बात करें, तो दोस्तों जो energy बनती है, वो एक्टिर बनती है N, F by 2 R, किसी दिसी बात दी है ऐसे इसको बोलते है बड़े से एक तरीका होता है N, F by 2 R, D, बस हो गया N तो क्या है, ओ भई R है तो N क्या आएगा रहा मोल आएगा R है तो N मोल को बताएगा, K है तो N मोल को की संख्या बताएगा, बस अगला साब कहता है स्तनांतरन में F का मान क्या होगा, 3, गुणन में क्या होगा 2, तो 3 बटा 2 कर दे समेकर नेक बनेगी, समेकर 2 बनेगी, तो आंसर क्या हो गया बेटा 3 by 2, यहने जी तो रोल किसका है रोल डिग्रियो फ्रीडम गुए रखने का है, और उसके बाद यह फोमला, किसका फोमला सर, मैक्सवेल का मैक्सवेल ने, एक उर्जा इसको बोलते है, मैक्सवेल इनरजी डिस्ट्रिबूशन दा आप बोलके एक बात लियात करना है, यह केवल और केवल डिपेंड़ किसके पर करते हैं ती पर, इस पर वी का कोई समंद्ध है, नहीं है, बहुत काम आएगा गए यह क्यूशन में फोर, यह भाई आपना पिले क्यूशन है देखो दोस्तो, इस क्यूशन को करने से पहले मैं आपको दो बात बताऊंगा दो प्रकार के फोर्स होते हैं, अग्रिवेटिव और oss अग्रिवेटिव, सरक्षी और सरक्षी सरक्षी बल वो होते हैं, जिसमें एक कंप्लेट साइकल में किया गया वर क्या होता है जीरो इट कोल्ड कंजरिवेटिव फोर्स जैसे आपका जोस्तो जो भी फोर्स एफ इन्वर्स्ट्री पर पोर्पोर्शनल आर स्कायर को फोलो करते हैं ओल आर कंजरिवेटिव जो भी स्कायर इन्वर्स्कायर को फोलो करते हैं गुर्ट्वेबल, विधुतबल, चुंबकेबल, यह सारे क्या है? गुर्ट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वेट्वे अब दोस्तों यहाँ एक बात आ रख लो thermodynamics is a non-conjorative force thermodynamics का जो part है वो कौन है? non-conjorative force है अब यह एक cyclic process है और इस cyclic process में जो किया गया कारिय है वो इस cycle के दुआरा covered area के बराबर है और covered area में चक्कर है या तो S बनेगा या N बनेगा S बनेगा तो work positive होगा N बनेगा तो work negative होगा यह बहुत और सुन ले यहाँ पर ले आजा भाईया यह तेरे सामने सामने क्या है रहे यह तेरे सामने सामने दोस्त यह ए ए ए यह ए तो पहली बात तो S है positive है अब यह एक त्रिभूज है टरंगल बनेगा ना यह टेस्ट बनाना तो positive है और बहुत सोवने चीज़ रहे और बहुत सोवने चीज़ है du equal to zero क्यों जहां से चले वापस वहीं आए तो वो initial है वो final is du zero हो जाता है बहुत करे लेंगा रहे बुल गये गया dq equal to du plus dw du is internal energy du doesn't depend on path आप कहां से चलके किस रस्ते से आए हमें इसे कोई मतलब नहीं है जहां से चले वापस वहीं आगे तो du क्या हो गई जीरो तो दोस्तों इसको du zero कहते है और जहां du zero होता है उसका एक नाम और भी है इसको सम्तापी process भी कह देते है du zero का मतलब एक प्रदेक्स क्या हो गया आईसो थ्रमल पोसेस है तो दोस्तो du zero होते ही आप ये भी कह सकते हो dq dw के ब्राबर है अब यदि dw प्लस आ गया तो dq प्लस है तो कहेंगे heat system को दी और dw माइनस आ गया तो dq क्या आ गया माइनस है heat system से ली तो सारी बात बोल रहा हूँ मुझे ने पता क्यूशन क्या लिखा हुआ है अब पढ़ परा क्या कहता है चक्र ABC में दी गई कुरुसमा सुनने है होई नहीं सकती चक्र ABC में क्या गया कारी सुनने होई नहीं सकता चक्र ABC में क्या गया कारी एक बटा दो और गेलुसे का ने पेज खाले करें एक बर में बहले यह समझ लो आप क्या है दोस्तो PV इक्वल टू NRT यह कोई पात्र है जिसमें गेस भर दी पहले बात आप सुनो यह बाइल साल्स गेस जो नहीं है मैं गेलुसे के गेस पे लागू होते हैं वो भी कौन सी गेस पे आइडल गेस पे तो गेस जब भी दोस्तो पढ़ी जाती है ना तो पात्र को बंद करना होता है यह पात्र खुला है तो आप पढ़ सकते ही नहीं दोस्तो इस प्रस्तर में एन हमेसा क्या होता है जब तक प्रस्तर नहीं बदलता तब तक n change नहीं होगा R already constant है तो दोस्तों देखा जाए तो आपने इसको P V equal to ST ऐसे बढ़ा दिया constant अब हम कहते सबसे पहले किसका नियम होता है वाइल का नियम जब T constant है धान्दे क्लास जब T constant है तो P इंवर्स्टली प्रपोस्टल वी जब P constant है तो V proportional टी चाल्स का नियम होगया और दोस्तों जब V constant है तो P dietary拘ुबोस्टली ये गिलुषी का नियम है ये ये बाइलि का नियम है ये चाल्स का नियम है ये गिलुषी का नियम है अब इनके बिछ करवा ट्रो करें तो करवा ट्रो करें तो आप देखो लो पहले करवा देख लो, पहले में कौन है रहे, P और V के बिच करवा खेंचोगे, तो ऐसा करवाएगा, दूसरे में आप V और T के बिच करवा खेंचोगे, तो आपके सामने क्या है, डायक्ति प्रपोस्ट करवाएगा, ऐसे ही P और T के बिच करवा खेंचोगे, तो ये मैं तो अपको हम इसमों प्रोसर परी में किया है, यहां अब कुछन में ओब आपको चारों पकोट निकालना, क्यों भई हम तो आपको चारू पत निकालते हैं तो लोग दोस्तों सबसे पहले अपने केवल A B पत की बात करते हैं मैं माना हूँ तर टाइम देना हो भई पर मैंने कहा ना कि मेरा काम केवल पेपर को सोलुशिन करना नहीं है मुझे टोपिक लपेटना है देख भाई तो A से B पे गया यह T है यह P है तो common sense की बात है तो T constant है जैसे तो T constant करेगा मुझे पता P V के inverse है अब साब साब दिखाए दे रहा है यार A पर P कामान कम है B पर P कामान ज़्यादा है तो P बढ़ रहा है तो V घट रहा है तो common sense की बात होगी पतर है कमफ्रेश हो रहा है संकुचित हो रहा है ठीक है भाई? बोलो बोलो पतर है संकुचित हो रहा है T constant है जान दे क्लास T constant है तो DT 0 जब DT 0 होता है तो DU 0 और DU 0 होता है तो तेरा DQ ब्राबर क्या बन जाएगा? DW और तू खुद जानता है DW क्या होता है PDV तू खुद जानता है दोस्तों जब कोई पातर संकुचित होता है तो कार ये निकाई के उपर किया जाता है वर्क डन ओन सिस्टम वो क्या होता है नगेटिव तो कॉमन सेंस की बात है इस प्रोसेस का DQ क्या आ गया नगेटिव AB पत का अब क्या दियाश ने AB प्रकरमी किया गया ये बात तो यह गलत होगी बोलो हाँ या ना जल्दी बाज बसकर यार मैंने AB पत पकड़ा AB पत पे आप ती कॉंस्टेंट है A पर P कम है B पर P जादा है PV के इनवरस्तिव तो P जादा है इसका मतलब A से B पर P बढ़ रहा है तो V decrease होगा V decrease मतलब work done on system वर्क done on system DV becomes negative DW equal to PDV तो DW equal to negative और DQ equal to negative DU यहाँ पर क्या है 0 क्योंकि आइसो थर्मल प्रोसेस में DU क्या होता है 0 तो यह पहला हो नहीं हो सकता लो जी खाली कर लो अब आगे चलो B C B C पत क्या है यह तेरा T और यह तेरा P ऐसे तो common sense की बात है V constant है यहाँ V constant है तो तो खुद देखे V आपका दोस्तों है constant है अब तो B से C पर जा रहा है साब साब ना लगा तेरे को ठीक है तो dear तो B से C पर जा रहा है यहाँ तेरा कौन है V constant है लड़के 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 V constant है तो DW 0 याद कर समा इतनी प्रक्रमिकारी होता ही नहीं है ISO Volumetry Process में कारी 0 होता है तो DW 0 हो गया तो तेरे सामने क्या बचा D की इकोल टू DU और DU क्या होता है DU तो जानता मेंसा क्या होता है NCVDT होता है ठीक है डीष तो यह तेरे सामने V से C जो जा रहा है मावला तो क्या कहता है V से C का पट कोल नहीं चाहरा है प्रक्रम में गेश के आंतरी पुर्जा बढ़ेगी तो B से C जाने में तेरे सामने सामने बीस से सी जाने में टेम से बढ़ रहा है तो आंतरी कुरिजा बढ़ेगी तो आंतर दोस्तों थर्ड क्या होगे आपका सही हो गया अब आप चाहो तो लोगे आपको CD निकाले दिखा देता हूँ पुरी बात कर ले अपनों तो भी पूजीटिव जो होता है तो DW क्या होता है पूजीटिव ये क्या कह रहा है नेगेटिव नहीं हो सकता इस लिए इसने बाई फस्त नहीं हो सकता अंतर क्या होगे इसका फार्ड बोल आया ना ये है इस कुश्टन को एक बार पोज़ करके दुबारा देख ले मेरी गारिंटी ग्राफ में कही मात ने खाएगा तो हाँ डीर, कुस्तर नमर शिक्स कुस्तर नमर शिक्स जो है वो फाइब की एक प्रेक्टिस है जैसा पांचवा, चोता पांचवा थे ने इसका मतलब है, वरक डन ओन सिस्टम वरक डन ओन सिस्टम क्या होता है नेगेटिव जब डी डवल नेगेटिव है तो डी क्यू नेगेटिव है डी क्यू नेगेटिव का मतलब है हीट सिस्टम से निकल रही है हीट सिस्टम से निकल रही है रसे एक नासर आ गया प्रक्रम A.B. में निकाय दो अलग सुमान इसकासि velocity vrms जो ही मूल काम की इसके अंदर vrms वो होती है 3rt upon kp tlm धान चाहूं क्लास का मैं या तो 3rt upon kp tlm कर दो और इदी k करोगे तो small m आएगा इगा इगांट फ़ने नहीं इसको बे इसको आप इक्वल टू कर सकते हैं फिर खास बात नहीं है k के साथ molecule होता है तो mass molecule का आएगा r के साथ mole होता है तो molecule डिवेट आएगा हिंदी में कहूं k का अनु हो तो अनु का दुर्मान आएगा r के mole हो तो mole हो और का होता है अनु बहुर की बादा आजा दूसरा गोस तो इसका होता ve average how follows आठ आर्टी अपोन पाई एम फिर कोई बात है अब यह दी इसको मैं के कर दू आठ केटी अपोन पाई है स्मोल एम दे धान्दे क्लास एक होता है मोस्ट प्रोबेबल विरिस्टी स्रवाधिक प्राइक चाप जिसको अपन कहते है मोस्ट प्रोबेबल वि एम पी वो होती है टू आर्टी अपोन केटिल एम या टू केटी अपोन स्मोल एम धान्दे मैं जिस चीज पर खड़ा हो सबसे पहले एक आर्एमेस होता है एक वि एवरेज होता है यह विक एम पी एम पी का मतलब मोस्ट प्रोबेबल यह दोस्तो आर के साथ केटल एम, के के स्मोल एम ओके डियर यह तिन फर्मॉले होगे लेकिन यह दिन फर्मॉलों को इसमें लगा गए बिना दिमाख लगाए तो नगेटिव कर दोगे क्या कहता है माना किसी पातल में गेस का एक अनू है एक अनू है तो फिर आप सोचों कि सबसे बड़ा तो यह चोड़ा बया एक अनू के सबराबरी होंगे यार यही इस किस्तरे की सुन्दरता है हाँ दोस्तों समंद की बात करें स्रवादी कौन है वी आरेमेस मिलाता पेपर तो और नेगेटी हो गया यार और एक क्यूशन क्या होता है बेटा जी बता हूँ आपको मैं एक क्यूशन पांस नंबर का होता है पांस नंबर में आदमी SMS से सिदा विकानेरे पहुंच जाता है और विकानेर का बचा जालावड़ पहुंच जाता है जालावड़ का बचा आपस की कूशन की पहुंच जाता है बहुत किम्ती होता है क्यूशन नंबर एट देपड़े तो वो कहता है मैंने आपको एक फॉर्मूला पढ़ा है एक्वल टू एन एफ वाई टू आर्टी पी वी एक्वल टू एन आर्टी क्या बन गया पी वी तो एक्वल टू क्या गया एफ वाई टू पी वी एफ दोस्तो वैसे एक बात पहुंए उससे बोलने में गलत हो आईडिल गेस ऑल्मस्ट मोनोट्मिक होती है तो आप थी वाई टू आर्टी कुछ लोग वासिब कर लेते हैं पर वह नहीं है कुछ भी हो जाए तीन हो चाहे पांच हो डिग्री ओ फ्रीडम चाहे छे हो या साथ हो जो ट्रांस्टेटरी होती ही नहीं होगी ना ताननती ही नहीं रहेगी ना इसका आंसर होगा थी बाई टू पी वी तो यह क्या हो गया कुलस्तानांतरन गती जूर्चा ओके थेंक्यू दोस्तों कुछ नमर नो अब देखो बच्वाड़ा हो गया पी और वी के बिचकरव है तो कॉमन सेंस की बात है वी कॉंस्टेंट है वी कॉंस्टेंट है इसका मतब आईसो वोलमेट्री प्रोसेस है समायत्नी प्रोसेस है समायत्नी प्रोसेस में आप जानते हो दोस्तों डी वी क्या हो गया जीरो तो डी डी डव्लू क्या होता भारवालिक दूलो में पी डी वी तो डी जीरो तो कारी का हो गया, सुनने, ओके थेंगो, हाँ डिया, क्यूशन नमर टेन, देखो दोस्तो, अगला साप कहता है, इस प्रोसेश वर्क निकालना है, और अब्जेट देखो पहले, प्लस भी है, माइनस भी है, तो सबसे पहले डिसाइड करो, कि साइकलिक प्रोसेश क्लोक तो तेरे सामने साप क्लोक वाई है, तो पहले बाते उसका आंसर क्या आएगा, नगेटव, जाद ना, इस प्लोक वाई होता, तो वर्क पोजिट्व, एंटी क्लोक वाई जोग है, नगेटव, एक बात पुरी होगी, कितना वर्क, तो जाद है, दोस्तो, बंद चक्क्र के द्वारा गेला गया 6 रफल, covered area by curve, अब देख, तू A, B, C पे आ, ये को उनर है, ellipse है, दिर्गवर्थ है, इसका area निकाल, तो दोस्तों इसका area हो जाएगा, पाई बाई टू, ओ भाई, पाई बाई टू क्यों आया, ये आदा है ना, आजा, तो पाई बाई टू, ए कितना है, ये तेरे सामने 2 है, और दोस्तों ये कितना है, एक है, ये cancel out, तो इसका तो आ गया पाई, अब इसका देख, दूसरे वाले का, वो ये तेरा पाई बाई टू, ये कितना है, एक, एक आदा कितना हो गया, पाई फाई, और ये कितना है, एक, तो तेरा देखा जाए तो भाई प्लस बन बाई 4 क्या होगaya 5 सुञ近 4 तो अब कांश ला गया माइनस 4 और एटम मल्टिप्लाई लिटर एदर एटम में प्रेशर दिया हुआ इदर लिटर दिया हुआ एक बाद धान देना रहे या तो बायक चंस लिटर दिया हुआ है दोस्तो कई बाद लीटर नहीं दिया हुआ है तो गांट बान ले रहे है एक लीटरी कुल्ट होता है 10 to power minus 3 meter cube ये धानना है चीज़ पे लीटर कोई measurement नहीं है physics में ये तो हमारे देशी measurement है volume का real measurement meter cube होता है clear? ये बहुत प्रैक्शन हो गया medical में ऐसी problem आती है thank you दोस्तो question number 11 जो है वो medical level पे graph का best question है इसको अलग-अलग साथी अलग-अलग तरीके से कराते हैं मैं इसको मेरे साब से करता हूँ आप देख दो देखो dear इस परकार जब भी question आ जाता है लो इसमें graph को एक बार पेज़ खाली करना मैं इस graph को देखो ऐसे बनाता हूँ यह V यह P तो common sense की बाद ग्राप ऐसे बनेगा एक graph ऐसे बनेगा ज़रा वापस देना कैसे मेरे को T1, T2 कैसे है तो वापस देजा वापस देजा यह आपका T1 है यह आपका T2 है तो पहले बात तो बीना solution की याद रख लो जो दूर है वो टेम ज़्यादा होता है पास हो कम है तो answer तो दोस्तो यह हो गया T2 greater than T1 तो एक बार दाँ सुनना इसको जो बच्चे को देख रहे हैं कई बार बच्चों लगता है ऐसे कैसे हो गया बाई प्रैक्टिस से हो जाता है मैं आप से कहूँ कि यार formula क्या force का F equal to MA यह क्या है यह तरह प्रैक्टिस हो गई ऐसे इनकी प्रैक्टिस आदी है यह तो इसका answer हो गया अब इसको अपने sold कैसे करें तो देखो मेरे पास इसका तरीका है मैं क्या करता हूँ इधर से कट लगाता हूँ इसके उपर कट लगा लिया मैंने तो यहाँ P क्या हो गया constant P constant होते दोस्तों PV equal to NRT तो VT के डाइक्टिस प्रपोस्टिस हो गया अब common sense की बात है इस T का समंध इस V1 से है इस T2 का समंध इस V2 से है आपको इसा वह सताब दे रिटा लगा रखा हूँ यह दोस्तों V यह आपका P और A यह फिर करवखन से तो यह तिरा कौन है T1 यह तिरा कौन है T2 लगे एक काम कर इस बार तो कट इधर से लगा ले यह कट लगा ले यह कट लगा लिया तो V क्या हो गया constant तो दोस्तों P V equal to क्या है NRT V constant है तो P क्या है T के डार परपोस्टन तो T1 का समंद किस से है P1 से T2 का समंद किस से है P2 से बड़ा कोन है P2 तो बड़ा कोन है T2 सिंपल सी बात है कैसे करके देख लेजी बाकी तो ये अब मेरे साब से अब एक्जाम में आएगा तो याद हो गया है 26 बड़ा तो याद रहे जाएगा यार थैंक्यो दोस्तो क्यूशन नमर 12 को पढ़ने से पहले आपको थोरी की दो बात आर रिखने होंगी एक आइडिल गेस एक रिएल गेस क्या फरक है आइडिल गेस हो है जिनके अणू के बीच कोई किसी प्रकार का फोर्स नहीं लगता है जब को फोर्स नहीं लगता है तो गांट बान ले पोटेंशिल अमेशा क्या हो गई जीरो ओके तो आईडियल गेस में केवल केल कोन होती है काइनेटिक अब तेरा प्रसनल कहता है कि तू जीरो कैलिवीन पर आ गया तो V.R.M.S. भी क्या हो गया जीरो तो कैलिवीन पर आईडियल गेस की टोटल इनर्जी जीरो हो जाती है क्योंकि potential पहले जीरो थी कारण there are no intra molecular force अब वोई gas तेरी वास्तविक है real gas है तो वहाँ दोस्तो एक force है अनू के बीच भी तो ना वहाँ kinetic zero है ना वहाँ potential zero है बट ये ती तो absolute zero के लिविन पे आ गया तो VRMS क्या हो गया zero तो kinetic क्या होगी zero के लो कौन बची potential तो सुन ले रहे जीरो के लिविन पर ideal gas की total उर्जा सुनने होती है बट real gas की total उर्जा just equal to क्या होती है potential अब क्या पूछता अब particular क्या कहता है zero के लिविन पर ideal gas है तो ideal gas की दोस्तो गतिज उर्जा भी zero ये density zero नहीं हो सकती वजूद zero नहीं हो सकता mass zero नहीं हो सकता density zero नहीं हो सकती बोलो हाया ना ये बहुत त्वेरा concept है इसका question 13 सबसे common सबसे ज़्यादा बार आया question अगला साहाब कहता 27 degree पे ideal gas की energy even है temperature बढ़ा के 327 कर दिया जाए तो इसकी energy क्या होगी लड़के सिधा formula है e equal to 3y2rt अपना master तरीका होता बया equation 1 बनाओ equation 2 बनाओ एक में 2 को भाग पिकाओ तो कौन-कौन change हो रहा है t और e equation बन जाएगी e1 upon e2 equal to t1 upon t2 तो 27 degree तो common sense की बात है कुछ होता है डिगरी Celsius तो change किसमें करना होता है क्या जोड़ो 273 तो 27 plus 2 क्या हो गया 300 और ये दोस्तों क्या हो गया आपका 600 ओके डियर ये तेरा cancel out हो गया इसका आंस बुड़ा गया 1 by 2 तो e1 upon e2 equal to 1 by 2 अगला आपसे e2 पुछता है तो भाईया क्या हो गया 2 e1 कहीं को दिक्कत नहीं है सिंपल क्यूशन और बेश्ट क्यूशन तेंक्यूशन दोस्तों क्यूशन नमर 14 को समझ लो ये देखो मैं इसमें बहुत प्रेटिल बात करना हूँ आपसे तेटीचर हो जा स्टूडेंट हो प्रस्टन देखके अबजट मिला के आँसर निकाला बहुत आसन होता दोस्तों इनका लेकिन ये प्रस्टन एक्जामें सिर्दी मिस्टेक करने के लिए बरमास्तर होते है और ये आपको आ रहा है इसका मतलब केटीजी आपको पूरी आ रही है जो को बड़े प्यार से कहता है एक बंद पात्र चुनो ये पात्र बना दिया अग्रास आप कहता है इसका पीवन है और टीवन है और इसमें अनू गेस बरी हुई है मोल नहीं रहे अब वो कहता है इदि पात्र की गतीज उर्जा को नीत रखे दोस्तो ई एक्वल टू क्या हो कॉंस्टेंट हो और अनू की संख्य डबल कर दे जाए एन डैस इक्वल टू टू अन तो नया पीटू क्या होगा टीटू क्या होगा ये दो बात है देखो थोड़ा सा साथ दो मेरे इनर्जी का ये फॉमुला क्या होता है एन एफ बाई टू के टी जान चाओ क्लास में के लूँगा रहे हैं आरा दे लो के क्यों लूँगा क्यों अगला मेरे को नंबर ओफ मॉलिक्यूल बोल रहा है अब आप दोस्तो आप क्या कह रहे हो ए कॉंस्टेंट है K नहीं बदला K नहीं बदला अब यह चीज़ कॉंस्टेंट है और N डबॉल हो गे तो कॉंस्टेंज की बात है T अपना बहाफ हो गया अब ढ़ी दो चीज़ का गुना गुला धॉल्ग हो गया एक को डबल करो गे एक हाफ हो गया तो T2 equal to T1 by 2 ये भी सही हो सकता है और ये भी सही हो सकता है ये तो होई नहीं सकता है अब प्रेशर पे आएं तो प्रेशर में दोस्तों आप जानते है Master Formula Energy क्या होता है 3 by 2 PV होता है हम सब जानते है 2 कहता है E constant है पातर वो ही है V constant है तो अपना प्रेशर क्या हो गया P constant तो P1, P2 के बराबर है इसलिए बेटा जी इसका आंसर हो गया 2 एक अच्छा कुशर अपना पर देखोई ठीक है तेंक्यो दोस्तों Question No.15 बहुत सिंपल है कोई जादा इसमें दिक्कत नहीं आप एक बर एक पेज खाली करें देखो दोस्तों बड़ा सिंपल है अपने जानते है PV एक्वल टू क्या होता है NRDT दूसरा PDV एक्वल टू NRDT इधर कोई चेंज है इधर भी कोई चेंज करना होगा अब आप ऐसा करें इधर कुशन दिखाए मेरे को वापस आपको क्या चेंज करव डेल्टा ये है आपको DV अपन V डेल्टा टी चीए और एक इसके साथ आठी तो मुझे टरम क्या चीए डेल्टा चीए एक मिन्ट खाली करना तो डेल्टा क्या है दोस्तों डेल्टा क्या है डेल्टा वी अपोन वी डेल्टा टी वस्याद करो इसका नाम ज्याद है क्या है इसका नाम आई परसार गोना तो अब दोस्तों आपकी रिक्वारिमेंट ने किस रिक्वारिमेंट है डी वी अपोन वी तो दोस्तों दो में का भाग दे दो या पी वी का में T, ठीक है इस DT को इदर लिया, तो यह तेरा DV upon V DT equal to क्या है 1 upon T को ने टेरा गामा तो गामा इंवर्स प्रोपोस्ट ने क्या हो गया T, और यह करो हमेशा क्या होता है Ip 설명 होता है, जाना X, Y की इंवर्स होता है, तो करो हमेशा आई पर लोडी होता है आजो क्यूशन वाज़ा हो वही है यह क्यूशन वाज़ा हो तो यह यह ले आंसर हो गया तीन नंबर ठीक है थैंकियो दोस्तों क्यूशन नंबर 16 अगला साप कहता है कि वन मोल ओफ अडियल डायट अडमी गेस है वो इसके थ्रू प्रोसेस जाती तो एक नंबर पे दो नंबर पे तीन नंबर पे आपको साप कहता अगला क्या पूशे के लिए नहीं एवरेज मोलेकुल स्पीड एवरेज मोलेकुल स्पीड दोस्तों हम सब जानते क्या होती है आठ है आरटी अपों गाला पाई एम मोल हाया ना कोई दिकत? कोई दिकत नहीं घालाँ पीव Eリकोल टू क्या होता है एन अारटी तो आरटी क्या हो गया एन तो छोड़े क्या होगया पीवी सिंपल सी बात है तो दोस्तों इसको अपन ऐसे लें V average equal to 8 जहां लिखावा है R T वहां मैं क्या लिख दूँ PV बटे Pi M लेकिन आपने पात्र पैक कर लिया ना तो M क्या है? N क्या है? नमबर ओप मोल है वो तो change करनी रहे वन मोल है इसे खेर खतम हो गया तो यह आपका constant हो गया तो देखा जाए तो यह V average डारेक्ट प्रपोस्टल क्या है? रूट PV है यार अब तो खुद देख ले यार जाब P और V का multiplication देखना है तो एक नमर पे क्या है? एक नमर पे तो क्या है? एक नमर पे दो क्या है? यह है V note, P note V note, P note दो नमर पे क्या है भाईया? V note तो यह क्या हो गया? फोर V note, P note और तीन नमर पे क्या है? तेरा वही फोर V note, P note तो दोस्तों बिलकुल सिरी सी बात है एक चार चार यह रूट के अंदर है दाने ना? तो एक अनुपात दो अनुपात दो जैसा कहता है मैंने एक दिन कहा था पहले भी जिस आद भी को लेंग्विज पढ़नी आती है जिसको थोरी पढ़नी आती है वो हिंदी या इंग्स्टियों मीडियम आपका है वो फॉमला याद हो तो फुजिस कहीं मुश्किल नहीं अपटा फॉमला बस पोच करे किसी वो फॉमला याद नहीं है तो उस फुटिशर का करेगा भईया कोचिंग का करेगी भईया प्रेंट्स का करेंगे भईया कुशन 17 ऐसे दे दिया बच्चों के लिए कुशन पूछे दोस्तो एवरे चाल पूछे है जोड़के पांस का भाग दे दो यार तो एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, तर चार, नो नो, तीन, बारा, चोदा, पंदरा, बटे, पांच, आंसर आगया तीन, छोड़ना है यार ओके, थैंक्यू ये दोस्तों कोई कुशन नहीं है ना इसका को आंसर है ये तो, मतलब एक आवस्यक्ता पूरी करनी है ये कोई कॉंसेप्ट नहीं है यह बीज से बात पूछ लेगे लेने दोस्तों कहता है तो यू एफ के टी रिपरेजेंट्स यू इंटरनल इदरजी के वोट्समेन कॉंस्टेंट और ये टू यू एफ के टी राशी किसको बताता है पूल गए क्या रहा है इक्वल टू एफ बाई टू के यह बाई आगया जैसे के आया एफ क्या आगया नमबरो मोलिक्यूल रग्णा साब कहता है यहाँ पर छोटा के है तो छोटा के है तो एन अपना भी क्या हैगा नमबरो बोल एको तेरो क्या चीए टू यू इसको एक ही बात है इसको ए बोल दे चाहिए यू बोल दे वो फरगने पढ़ने बादा कोई एक ही जी होती है अब आजा तो टू यू उपर ले जा ठीक है निचे क्याला एफ कैटी अक्या बच्छा अब मेरा फंड़ा अब यहाँ काम आया जो अब तक बोल दाता है के के साथ n है इसका मतल अनू की संक्या है गेस के अनू की संक्या है मोल संक्या नहीं है यह है मेरा concept मॉलिस्टोपिक का कहीं confusion है के बोले तो अनू molecule एन बोले तो यहां दोस्तो अधिया R होता तो यह answer क्या बन जाता मॉल बन जाता ओके थैंक यू दोस्तो 19 वह थोरी का stress question है ideal gaze की internal energy ideal gaze की आंतरी कूरजा केवल और केवल दोस्तो करता है आजो यह एक्चुन में टीडी टीडी मत थरमो dynamics का first log की depend करता है question हम जानते हैं dq equal to du plus dw अब तो जानता है ए से b पर तो इस पत से जा तो इस पत से जा positions change नहीं होई ना तो अपन जानते हैं दोस्तो du होता है में साहा u final minus u initial du doesn't depend on path but dq and dw both are depends on path तो एक बात कहता हूँ मैं dq, dw nature of property of path but du you final minus u initial आंतरी कुरिजा जो है वो property of point होता है वो बिंदू का घुन है पत का उसका कोई लेना देना नहीं है जबकि dq और dw path का घुन है तो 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 a से बीच एक q इस पत से जा एक बात पुरी हो गई कि दोनों का d u same होगा तो d u same होगा तो फिर जिसका dq dw जादा है उसका dq अपना जादा हो जाएगा जिसका dq जादा है उसका dq जादा हो जाएगा ठीक है मिटा दूँ उसको नहाँ तक मैं मिटा दिया अब आप देखो कर, है ना, अक्स, उसके बीच का करता है, यहां दोस्तों वॉल्म इधर आ गया तो आप देखना, बी पर तो इतना एरिया है, और ए पर दोस्तों मैं कलर चेंज कर दूँ, ए पर दोस्तों इतना ही एरिया लिया इसने देखो तो यहां पर ए का एरिया कम है बी का एरिया ज्यादा है बस उल्टा हो गया है जबकि यहाँ वी होता तो ए का एरिया ज्यादा होता बी का एरिया कम होता तो सपस्ट पता लग रहा है बी का एरिया ज्यादा है तो वर्क ज्यादा है तो बी की उसमा भी ज्यादा है इसलिए क्यू भी ग्रेटर देन क्यू ए दान चाहूं क्लास का बट यही कर्व उल्टा करपा इसको P लिख देता इसको V लिख देता तो answer हो जाता first दान सुनना P और V के कर्व के दुआरा covered area वर्क होता है लेकिन एक cover कर्व और कौन सा X X X नहीं जिस पे V है जिस पे V है जिस पे volume है और वाई पे तो वाइक सिर्फ लिलो बोलो मानते हो ना ये गलत तो एक्जामेर विया यही तोस्तो जिभी यहाँ P भी होता आंसर चेंज रहता है रटा नहीं मार से किश्व पर पर है ओके थेंग्यू तोस्तो क्यूशन नमर्टीवन जो है ना दान से वेड़े दार गरात लो छोड़ो क्यूशन क्या है पहले पूरी बास सुनो डी क्यू डी क्यू इक्वल टू डी यू प्लस डी डबलो ठीक है एक बात मैं आप से करना चाहोगा क्यू का एक फोमला होता है रियल में देखा जाए तो एनस डी टी दो बात को पूरी करते है इसको अपन डी क्यू कह सकते है यह इधर चेंज तो इधर चेंज S कौन है? स्पेसिपिक हीट है लिक्विड हो, सोलिड हो तो S होताँ, अब एक गेस हो गई तो गेस में आप जानते हो CP या CV काम आता है है ऐसी, CP भी एक specific heat है, CV भी specific heat है, बड़ वो convert हो गया, तो दोस्तो, अब आप एक बात बताओ मेरे को, DQ को मैं DU कब लिख सकता हूँ, मैं DQ को DU तब लिख सकता हूँ, जब मेरा DW 0 हो, और DW 0 होने की पहली सरत है, मेरा system समायतनिक होना चाहिए, मेरा system ISO volumetric होना चाहिए, इसका मतलब बहुत सिल्दी सिली बात है दोस्तो, DU अमेशा ही, N, C, V, D, T ही बनेगा, गाट वाल देशो, पले बड़े बाते ले, DU अमेशा N, C, V, D, T बनेगा, तो दोस्तो, आपका जो DQ है, वो क्या बन जाएगा रहे, N, C, P, D, T, और आपका जो DW है, वो आप दोस्तो जानते हो क्या बनता है, PDV बन जाता है, या NR, D, T बन जाता है, यह तो है, खिलिकता है तो है, नहीं पले पड़े, लिखके पता कर आले, DQ क्या है, N, C, P, D, T, यह कों है, N, C, V, D, T, और यह कों है, N, R, D, T, कि अदिर होगे न, N, N, N各 either, D, D, T, D, T cancel out कर भणि बन जाता है, CP minus CV equal to R आगया ना हेलो यह है चीज DU यह क्यों बना क्योंकि actual में दोस्तों formula DV का नहीं है formula DQ का ही है DQ DU तब होगा जब DW 0 होगा और DW 0 कब होगा जब ISO volumetric process होगा समाइतनी process होगा तो समाइतनी process में कौन काम आएगा CP or CV? CV काम आएगा क्या परिबास CV की? आईतन नियत रखते हुए किसी एक ग्राम गेस का ताप एक डिगरी सेल से बढ़ाने के लिए जिस हीट के में आउ सकता होती है हीट कोल CV सम आईतनी ग्रिशिस उस्मा भोलो है ना और बात को पकरने कोशिश करो दोस्तो तो यह तेरे सामने आ गया बस अब इसको मैं मिटा देता हूँ अब मैं क्यूशन वाजाता हूँ अगला कहता है जब किसी दिव परमानी आदर्स गेस दिव परमानी आदर्स गेस का मतलब अब इस तिर्दा पर गरम किया जाता है तो परदान की उस्मा का वा अंस जो गेस की आंतरिक उर्जा वर्दी करता है उस्मा का अंस गेस को आंतरिक उर्जा परदान करते लिए डी क्यूब डी यू अपोन डी क्यू डी यू अपोन डी क्यूब ओके, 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 what is, this is ncv dt, this is ncp dt, ये तेरा cancel out, दोस्तों ये क्या हो गया, एक बटा गामा, अलो, ये क्या हो गया, एक बटा गामा हो गया ना, अरे गामा equal to क्या होता है, बुल गया गया यार, गामा equal to cp by cv होता है, तो cv by cp क्या हो गया, एक बटा गामा, और what is गामा 1 by 2 plus F सारी बात बेटना है आ रहा है gamma equal to 1 plus 2 by F F कितना है? 5 है मद नहीं कर अगला कह रहा है गेस कोन है? टाइटर में यह 5 है ना, तो 1 plus 2 by 5 5 है, 7 by 5 तो दोस्त तेरे सामने वो सुरी, वो तो क्या है? 7 by 5 तो तेरे सामने क्या हो जाएगा? 5 by 7 5 by 7 रुक एक में डिया मैंने सब रिपेटने कोशिए, गामा भी ली आया गामा एप का अरिशन भी ली आया, सब ली आया उसमे मैं, क्लियर? वैसे दोस्तों तो याद रखना होता है गांट बान लो इसको कि इनर्जी का पांच भाग खर्च होता आंतरीक उर्जा में और दो भाग खर्च होगा बाहिये कारिये में गांट बान ले इसको डाइटो में गेस में टोटल कोई चीज मानलो साथ है तो उसका पांच इससा जाता है आंतरीक इनर्जी में और दो इससा खर्च होता है बाई ये कारिये में टोटल साथ करना ना अच्छा क्यूशन आए थोड़ा सा इसको मेरे एक बाद सुनने के बाद रुक के फिर अपने आप करना फिर देखना अपने आप जाद गामा इकुल टो CPYCV गामा इकुल टो 1 प्लस 2YF CPYCV इकुल टो गामा देखा जाए तो सब लपेट दिया मने क्यूशन के अंदर तैंक्यू क्यूशन बाई फिर एक इजी क्यूशन है दोस्तो अगला कता कॉंस्टेंट प्रेशर पे एक बटा VOT के बीच क्या दिकत है यार देखो प्रेशर कॉंस्टेंट हो तो VOT के बीच करव कहें जो लड़के VOT के बीच करव ही आ जाएगा बट यह बन अपन V के साथ क्या आ जाएगा हाई प्रोडू क्या फ्रक बड़ता है इसमें यह कर दो यार दोस्तो दोस्तों कुश्चन नमर्ट ट्वंटी थ्री आजाओ बए कुश्चन पुड़ो क्या कहता है देखो साप साप दिखाए दर एक X को मान लोग गुबारा है एक Y गुबारा है दोनु गुबारे किसी पाइप से जुड़े हुए है अब हम जानते है X और Y गुबारे को अब जोड़ दो पाइप से तो हमें नहीं पता वोल्यूम क्या है हमें नहीं पता टेमप्रिचर क्या है बर इतना पता है गेस एक से दूसरे में तब तक परवा करती रहेगी जब तक दोनु के प्रेसर इकुल है नहीं हो जाते याद है ना चार्ज तब तक परवा करता है जब तक पोटें से समाने नहीं हो जाता है पानी तब तक परवा करता है जब तक लेवल समाने नहीं हो जाता है वैसे गेस तब तक परवा करती है जब तक दोस्तों प्रेसर सेम नहीं हो जाता है तो प्रेसर सेम करने की बात कर लिए तो अप अपन मोली को तर वेट जानते हो ना दिया गया भार बटे अनुभार तो गेस तो वही है तो W देखो W नहीं हो ना आर चेंज नहीं हो ना पी चेंज नहीं हो ना वैस मेरे भाई तो W इक्वल टू एल है इसको ऐसे बत करें ऐसे करते हैं वीदियाक्रिक्वल प्रपॉस्टल MTE वही तरीका समयकरन एक बनाओ समयकरन दो बनाओ एक में दो का भाग तीका हो तो आजा तो एक दो क्यों बना है एक्स बना गए पर तो तो क्या कहेगा VX upon VY MX TX MY बोलो बोलो हाया न MX क्या है? अगला खुद कहता है उसका मास M है MY तेरे को सोरी परे हो लिए मैं VX कोन है? 2V अगला साप कह रहा न? बड़ा देखना 2V, VY क्या है? V, MX क्या है? MY क्या है? निकालना है TX क्या है? तेरे साप दिखाए तेरा 200 TY क्या है? तेरा साप 400 इससे कैंसल आउट ठीक है डियर? V से V कैंसल आउट अब देखें ये तेरा इससे 2 कैंसल आउट ये उपर गया तो MY निचे आएगा MY4 ये ले या MY4 धान दे क्लास गेस का फ्लो तब तक चलता रहेगा जब तक दोनों का प्रिसर से हम नहीं हो जाता और एक नई बात जो बेटा जी यहां आई वो नई बात यह रहे N को रिप्लेस किया मैंने M by W से है एक बात सुन लो दोस्तो मोल के तीन फोर्मले हैं मास दिया हुआ हो मोल बनाना हो तो उसको मोल के दिवाइड कर दो वोलिम दिया हुआ हो मोल बनाना हो तो उसे 22.4 से डिवाइड कर दो नमबर ओफ मोलिकूल दिये हुए हो उसके मोल बनाने हो तो उसे अवगड़ो संख्या से डिवाइड कर दो बस पैट फंड़ा जैसे मैं एक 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 ग्राम ओक्सिजन मोलो कितने मोल हुए एक बटा चार आठ बटा बटीस ग्यारा पोइड दो लीटर ऑक्सिजन कितने मोल हुए ग्यारा पोइड दो बटे बाइस पोइड चार नाइन मल्टिप्लाइड टेन टू पावर पंटी थी तो 9 multiplied 10 to power 23 में 6 multiplied 10 to power 23 में बाग दो तीन बटा दो डेड़ मोल यह ऐसे निकार लो अब लो पढ़ गी मास दिया हुआ हो, वोल्यूम दिया हुआ हो, नमबर अब मोल्यूल दिये हुए हो तो आप उसको इस तीन इस तरीके से मोल में कनवर्ट कर सकते हो दोस्तो क्यूशन नमर 24 जो है, वो कहता है PV equal to T सुले वाई, समतापी, समदाबी, रुदोश्रम यह तो process है इनकी बात नहीं करना है, PV equal to NRT, PV upon T equal to constant for ideal gas यह तो ISO बार है, ISO थरमल, यह तो इसके process क्या पर पड़ता है सब पर है, कैवल, ना, कैवल, ना, यह थरड रुदोश्रम एड़न, सब पर लगता है, चए समदाबी हो चए समतापी हो बमझे समाइतनी हो यह चारी होते है आइसो थरमल, आइसो बार और आइडेमेटरिक, और आइसो ऑलिमेट्रिक, सब पर लगता है तेंक यू दोस्तो क्यूशन नमर 25 क्यूशन को पढ़ लो आप पढ़ लिया अब आज़ो मैं पढ़ा हूँ आपको अगला क्या कहता है एक पात्र है उसमें गेस भरती गेस किस पे है एन टीपी पे एन टीपे मतल़ किस पे है दो सो तेतर कैलिवियन पे जिरो डिगरी सेलसे पढ़ेगा अपन जानते हैं सब इस चीज़ को वो कहता है आप कितने हीट दो रहे हो चुले से उस बर्नर से कि आपका प्रेशन डबल हो जाए ये तो क्विशन है अब कितने emphasize बढ़ी है दो ग्राम दो ग्राम बोल दो चे आदा मोल बोल दो किस पे है एंटी पे हैं दोस्तो तेतर केलिवीन पे है अब वो कहता दाव नियत आईतने पर दुगना तो दोस्तो आईतन नियत है दान्दे क्लास पी वी इक्वल टू एन आर टी एन कॉंस्टेंट आर कॉंस्टेंट वी भी कॉंस्टेंट तो पी टी के क्या है डाटली प्रपोस्टन है तो अंदर पी डबल है तो कॉंस्टेंस की बात किसके कारण हुआ वो टी से हो ना बैसिकली तो टी डबल हो गया तो टी पहले क्या था दोस्तो तेतर अब डबल हो क्या हो गया पांसो चीहालिस तो डिफरेंस कितना हुआ दोस्त इतर क्या हुआ न तो दोस्तो इसका जो डीक्यू का फोर्मॉला बनेगा वो क्या बनेगा एन सीवी डीटी अब यहां मेरी बात पे धान एन यहां मैं हाप लिखूँगा तो दोस्तो सीवी को मैं लिखूँआ टुवल हुए रुख जा रुख जा एक मिन्ट सीवी टुवल है कैसे हो गया यहां लड़के कर फूज होंगे दोस्तो तीन जूल तो एक ग्राम के लिए चीहे पड़ मैं तो मोल की बात कर रहा हूँ तो महाँ चार ग्राम होता है हिलियम का तो भारा करूँगा और एक बात सुने यह दि मैं एन जो है अनू के संख्या की बात करूँ मैं इसको सीवी को तीन लू तो दोस्तो मेरा जो एन है वो क्या हैगा दो आजाएगा तो दो लिखोंगा तेहां तीन आएगा एकी बात है तो भी इच्छा आएगा तो बात यह की है यह आपका सिक्स इसको मल्टिप्लाई करो दोस्तो आंसर आगए सोला सो अड़तीस ओके थेंक यू यार इससे एक बात दिमार को माईए मेरे यह स्पेसिफिक हीट क्या होती है लोग आपको समझाता हूँ पेज खाली करना देखो डियर पानी के लिए एक S का मान होता है वन कैलोरी पर ग्रेम पर डिग्री सेलसिस लो समझ दो चीज़ को पुरी यार बात ही कर ले देखो पानी का एक्जामपल दे रहा हूँ इसका अर्थ क्या है एक ग्राम पानी का ताप एक डिग्री सेलसिस बढ़ने के लिए हमें जिस हीट की रिक्वाइर्मेंट है उसका नाम है एक केलोरी वह बात अलग है पानी में 14.5 से 15.5 होता उस हो देफ्थ की बाते है कॉमन सेंस की बात कि एक आदमी के पास एक ग्राम पानी है उसका ताप उसको एक डिग्री बढ़ना है उसके लिए उसको जो हीट रिक्वाइड होती है इट कोल्ड स्पेसिपिक हीट अब एक बात आँ सुनना अब यदि मैं इसको थोड़ा मोडिफाई कर दू दोस्तों नीचे तो मैं गराम कहे दू डिग्री सेलसेस उपर मैं जूल कर दू तो मुझे यहां 4.1 अकार्ट लिकना होगा एक कैलोरी जो टेंपरिचर बढ़ाती है उतना है वर्क करना पड़ जाए आपको तो वो 4.18 जूल है सिंपल बास सुनो सर्दी के दिनों मेरे हाठ ठंडे हो गए तो मैं रगड के भी हाठ गरम कर सकता हूँ और मैं किसी चुले पर भी हाठ गरम कर सकता हूँ इसका मतलब है चुला मतलब हीट फरनेंस उसके उपर हाठ गरम करूँ और रगड के हाठ गरम करूँ एक रिलेशन बनता है चाहे 4.18 जूल कारिये कर दो चाहे एक कैलोरी हीट दे दो दोनु सेम टेंपरिचर का इंक्रिमेंट करेंगे एक बात होगी अब आगे चलो अब डोस्तों यदि मैं इसको रखो कैलोरी और इस गरम की जगे दोस्तों मॉल कर दू तो यहां अपने आप क्या आ गया 18 आ गया जाए дляए पानी का अनु भर क्या होता है 18 होता है तो एक गरम का एक कैलोरी चीए तो फिर 18 गरम कितना चीए 18 कैलोरी दोस्तो इसको जूल में चेंज करें अब मैं इसको 4.2 लिख दू तो 4.2 multiply 18 ये तेरा जूल पर मॉल पर डिग्री सेल्सिस हो गए बात समने कोशिश के थोड़ी से दूँ अब यदि मैं यहां ऐसा कर दूँ ये मेरा कैलोरी है और ये मेरा केज़ी पर डिग्री सेल्सिस है तो मुझे क्या करना पड़ेगा हजार करना पड़ेगा एक ग्राम के लिए एक कैलोरी चीहे तो एक कैलोरी दूटो कितना हाँची हजार तो फिर आपका यagit क्या हैगा 4.2 multiply 1000 पर केज़ी पर डिग्री सेल्सिस है यहाँ बेकूफ हैchter, यह लोग क्या करते है, पब्ल张 क्या कहती है, कैलोरी तो CGS है, और किलो कैलोरी MKS है, यह नहीं होता, यहाँ जो गलती हो, कैलोरी के मातरे की नहीं है भाई, यह तो एक लोकर पदती है, हिटके, हिट की यह का, हैं उसमा का कोलोरी हे गया, जूल है, यह है specific heat के must definition तीन बार उपर बदल लो और तीन बार नीचे बदल लो अब उच्छे थे CP हो च्छे CP हो बात समझो एक गराम पानी के लिए एक क्यलोरी, 18 गराम पानी के लिए 18 क्यलोरी, 1000 गराम पानी के लिए 1000 क्यलोरी, अब आगे यह दि कैलोरी को जूल में चेंज करना है तो उपर चार पॉंट दो से गुणा कर दूँआ सुन लो फिजिक्स में उपर का चेंज उपर होता है निचे का चेंज निचे होता है इसमें कर फिर मत उना पलो ओके हैं क्यों हाँ डियर कुशन डियू प्लस डियू प्लस डियू तो इसका एक बाग यहां खर्च होता है एक बाग यहां खर्च होता है सिद्धी सिवात है बन जानते हैं दो जो खर्च होती है तो कहता है गेस की आंतरी कुर्दा वर्धी करता है वह जो कारी गूप में परदान होता है तो डियू और पता पता, DW क्या होता है, NRDT, क्यों, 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 constant pressure है, यह दी constant volume होता तो, तो zero हो जाता भाई, ओके डियर, बैस, अब देख, N से यह cancel out है, इससे यह cancel out है, यह तरह क्या बचा, CV भाई, R, ठीक है, अब सुन भाई, सुन लड़के, सुन, सुन, क्लास की बहुत सुन्दर चीज, CV दोस्तों, हमेशा F by 2 R होती है, R से R cancel out, सुन ले, सुन ले, सुन लड़के, सुन ले, CV equal to F by 2 R, याद कर ले, इसको वहिया, F का मान 3 है, आंसर क्या आगया, 3 by 2 आगया, ओके, दोस्तों, क्यूशन में 27, जो को साफ कहता है, आइडियल गेस है, A से B जा रही है हो, अलग अलग पात है, एक AC से गई, एक AD से गई, एक AB से आई, और एक AF E से आई, तो कहता है कि minimum energy कहां दी जाएगी, तो minimum energy का मतलब दोस्तों जांत तुनो, DQ equal to DU plus DW, तो DU तो सबका सेम है यहांपर, क्योंकि A सेम, A और B सेम है ना, तो पात कुछ भी हो चीए, DU को मतलब नहीं पत्से, अब इसका मतलब जिसका DW जादा, कम पूछा क्या, जिसका DW कम है, उसका DQ भी कम है, दोस्तों इधर V है, इधर P है, इस करव के दुए तो कवर्ड एरिया है, तो सबसे कम एरिया किस के तुरू, इसमें है, AFB में है, सबसे कम एरिया है, तो DW सबसे कम है, तो DQ सबसे कम हो जाएगा, तो कौन सा पास हो गया भई, A, F, B A, चोता आंसर हो गया दो, A, F, B ठीक है, तेंक्यू देखो दोस्तो, कुश्चन नमर 28 को जैसे पढ़ा मैंने तो मुझे इसमें पता लगा कि ये एक कुश्चन दे रखा अगले ने और इसके कुश आंसर जो दे रखे हैं उसको देखके मैं पहले आपसे आडियाबेटी प्रोसेस दे रखा है तो मैं डूटी बनती है मेरी तीन फोमले हैं, उनकी आपसे बात करना चाहूंगा आएं प्रीज खाली करें पेज़ बे देखो दोस्तो आडियाबेटी देखो हमने क्या पढ़ाता प्रीवी इकवल टू एन रटी ये तो हमारा एक रियल एगियस का मास्तु फोमला है जैसे प्रोसेस आडियाबेटी हो जाता है तो इसमें थोड़ा सा एक चेंज की फोमले बनते हैं पहला फोमला है पी वी की पावर गामा एकुल टू कॉंस्टेंट दूसरा है टी वी गामा माइनस वन एकुल टू कॉंस्टेंट तीसरा क्या है पी वन माइनस गामा टी गामा एकुल टू कॉंस्टेंट ये तिनु फोमले आपको याद करने पढ़ेंगे बाएं तो रास्ता ही था निया है, टी वी की पावर गामा इकोल टू कोंस्टेंट, टी बाइबिट प्रोसेज होती है, एक बात याद रहना, बाइल की नेम में, धंदना क्लास, एक फंडा भी मेरा, पी इन्वर्स्टिय प्रपोस्टन वी वी डबल करोगे तो पी आदा होता है और वी आदा करोगे तो पी डबल होता है आडिया बेटिक पे फंडा सुन लो वर्दी में और वर्दी होगी कमी में और कमी होगी यदि वी आदा करोगे तो प्रेसर दुगने से भी थोड़ा जादा होगा और वी दुगना करोगे तो प्रेसर आदे से थोड़ा सा कम हो जाएगा फंडा है वर्दी में और वर्दी कर दो कमी में और कमी कर दो ठीक है तो याद होगे फर्मले वर्दी में और वर्दी कमी में अब आजाओ कुषिन पर, अगला साब कहता है, डाई अटोमी गेस है कोई, और T1 टेमप्रेचर पर है, यह ले सुन, ऐसा कुषिन है, यह स्लेंडर में बरी हुई है, इसमें गेस बरी हुई है, इसको अचानक छोड़ते हैं, तो इसका अक्स्टेंशन होता है, तो टेमप्रे उसमें गेस बरी हुई है, और हमने इसको ऐसे दबार का पिस्टन से, अब किसी कानवस पिस्टन उपर मुझ गरना स्टार्ट कर देता है, जानना क्लास, तो ओ कहता है पहले टेमप्रेचर क्या है, टी वन, लंबाई क्या है, एल वन, टेमप्रेचर क्या हो गया, टी टू, तो कहता है, लंबाई क्या होगी, एल टू, तो टी और एल के विच रिस्टा बताना, लड़के जानना रिसमें, एलो, यहाँ वोल्यूम क्या होता है, वोल्यूम होता है, एरिया गोना लंबाई, तो एरिया नहीं बिदलता सिर्डर का, कोई बिदल रही है, लंबाई, तो क कोण आएगा L, क्यों V क्या है, स्लेंडर में जैसे दोस्तों क्यों लंबाई वेरी करती है, एरिया कॉंस्टेंट होता है, तो वोल्यूम बोल दो चाहिए, लंबाई बोल दो, भया खाली कर ले पेज को, तो खाली करते हैं दोस्तों आपके सामने, T1, L1 है, गामा-1, T2, L2, गामा-1, गामा, क्यों दिखा वापस मेरे को, गेस कोण है, डायेटोमिक, वापस खाली कर ले, तो गामा क्या हो गया, पांच, गामा क्या हो गया, पांच बटा तीप, गामा, डायेटोमिक गेस है, तो gamma हो गया 7 बटे 5 यस, guess कोन है, that हो गया तो gamma क्या हो गया, 7 बटे 5 आज़ो, आपको क्या निकालना है कुश्ण निकालना आपको T1 बटे, वापस आज़ो आपको निकालना है T1 by T2 equal to L2 by L1 gamma minus 1, okay L2 by L1, what is gamma 7 बटे 5, तो 7 बटे 5 5 minus 1, दोस्तों क्या बच गया 2 बटे 5, तो आज़ो क्या आज़ो गया L2 upon L1 की पावर, 2 by 5, आज़ो निकालना रहा L1 by L2 की पावर T1 by T2 पुछा है T1 by तो यह रहा किता आया, 2 बटे 5 क्षण बटे 5 यह रहा पहला आज़ो आज़ो गया आपको मेरे कई बात पताओं दोस्तों कई बचे कहते हैं, साथ मुझे याद नहीं होता मैं डफर हूँ, कई करते हैं, दुनिया में कोई डफर नहीं है, कोई इंटेलिजेंट नहीं है जो भया 5 बार पढ़ लेगा, 4 बार पढ़ लेगा उसको याद हो जाएगा, जो किताब नहीं खोलेगा उसको कभी याद नहीं होगा, दुनिया में विग्जा में पैदा कोई नहीं होता है, जो प्रैक्टिस करते हैं वो ही सब कुछ कर सकते हैं, ओके, थैंक्यू तो 29 कुछों पढ़ो इंदा आइडियाबेटिक चेंज बेटिव इंदा सिस्टम एंड स्राउंडिंग, दोस्तो फ़री बास सुलो आइडियाबेटिक प्रोसेज वो है जो जो डी की इकोल टू जीरो हो यानि ना हीट दी जाती है, ना हीट दी जाती है हवाँ ठीन लगती है में याद करो, क्योंकि अचानक फटती है जिस आइडियाबेटिक प्रोसेज आदा ना एक होता आईसो थर्मल प्रोसेज, एक होता आईडियाबेटिक प्रोसेज, आईसो थर्मल देरे देरे होता है आडियाबेटिक एका एक होता है अचानक होता है आडियाबेटिक का मतलब भी यह है वो इतना जल्दी होता है उसको लेने और देने के फुर्सते मिलती ही नहीं है तेंक्यू दोस्तो कुशन थर्टी यहाँ एक बाद याद रखो रहे है काइनेटिक इनर्जी का फॉर्मूला दुनिया में एक ही होता है एफ वाई टू एन आर टी ना एफ बदला ना एन बदला ना आर बदला और ना यहाँ पर है टी बदला दोस्तो इसलिए इसका रिश्यो हो गया वन इस टू वन जान दे गलास इनर्जी जो काइनेटिक है वो डिपेंड के वो किसे पर करती है टेंप्रेचर पर अगला साप कहता है टेंप्रेचर समान है साप नहीं भी कहता है तो अपने जानते हैं दोस्तो एक मिक्सर के कभी दो टेंप्रेचर है नहीं हो सकते क्योंकि टेम्प्रेचर दो हैं तो वो दोनों गेसे अपने इनरजी को तब तक ट्रांस्पर करती रहेंगी जब तक दोनों सेम टेम्प्रेचर पे नहीं आ जाती है तो आपका आंसर हो गया वन इस टू वन ओके थेंग्यू हाँ दोस्तों कुष्ण 31 यह आइडियाबेटिक प तो टेम्प्रेचर और प्रेचर के बीच करिस्ता बनाना अपने को तो दोस्तों अपने क्या कहते हैं पी की पावर गामा और पी की पावर वन माइनस गामा एकुल टू कॉस्टेट वो लहाया ना यह मेरे हाथ में नहीं है अगरा टी वेरी करवा रहा है पी को वेरी कर रहा है अब अपड़ा वह तरी का equation एक बनाएंगे equation दो बनाएंगे आ जाओ तो तो दोस्तों इसको ऐसे भी कह सकते हो T gamma T1 minus gamma equal to constant इसको मैं ऐसे भी कह सकता हूँ T P1 minus gamma upon gamma जानते रहे था तो कर सकते हैं न कोई लिकत नहीं बैस अब आप दोस्तों equation 1 बनाओ तो T1 P1 1 minus gamma upon gamma T2 P2 1 minus gamma upon gamma अब आप इधर देखो T1 upon T2 T1 upon T2 तो यह क्या बनेगा P2 upon P1 1 minus gamma upon gamma ठीक है डियर अब थोड़ा सा इसको मोडिफाई कर लो P को आप P के दो यह तेरा 8 P हो गया यह तेरा क्या है 3 by 2 तो 1 minus 3 by 2 क्या बचा तो पूरा कर दो तेरे लिए 1 minus 3 by 2 upon 3 by 2 ले पूरी बात कर देते हैं भईया आजा अब तो खुद देख T1 by T2 equal to 8 उपर क्या है minus 1 by 2 minus 1 by 2 2 by 3 cancel out T1 by T2 यह तेरा क्या है 2 की पावर 3 यह minus 1 3 अब यह 3 से 3 कट जाएगा तो तेरे क्या बचेगा 2 की मैनिस 1 तो यह एक चुन क्या बन जाएगा 1 by 2 बन जाएगा तो दोस्तो T2 का मान क्या आ गया 2 T1 T1 क्या है 300 T1 क्या है 300 27 तो T2 क्या आ गया 600 600 आया Kelvin हमें क्या चाहिए अगलि सका 1 तो दोस्तो इसका अनतीमताब क्या होगा तो 327 क्या होगा फूर्थ लेकिन फूर्थ आंसर नहीं बोलेंगे, अपने इसको बोलेंगे, आंसर होगा इसका तीन सुताइस डिगरी सेलसे, मैं चाहता हूँ, इसको operator भाई, सही किया रहे आगे, थैंक यू, दोस्तो, कार्नोट इंजिन पे निश्चित रूप से कुछिन आता है, मेडिकल म चाहें, तो एक फूमुला बन जाता है, वन माइनस टीटू बाई टीवन, बस इसको बाई नहीं हो सकती है, तो अब बाई बाई ले, टीटू छोटे वाला होगा, और टीवन बढ़े वाला होगा, क्योंकि माइनस में कभी इफिशेंसी होती नहीं है, इसमें तो बुद्ध के द्वारा किया गया, कारिय कितना है, तो कारिय की बात अगला पूछता है, तो ए, डबलू अपोन क्यू इक्वल टू वन माइनस टीटू बाई टीवन, या आप इसको ऐसे भी कह सकते हो, टीवन माइनस टीटू बाटे टीवन, डबलू क्या है, निकालना है, क्यू तेरे तीन सु, तीन फिल क्या है दोस्तों, और आपका क्यों कितना है रहे? 3,000, और रिके 3,000 किलो कैलोरी है, तो आंसर किस में दिया? जूल में दिया है क्या? तो सुन, जजद किलो लिखा हुआ है, वादस की गातीन कर दे, जहरा लिखा कैलोरी, दोस्तों उसको 4.2 से गुना कर दो का हो जाएगी जूल मोजे करना है पड़े का है रास्ता नहीं इसके लाओ कोई अब ये देख ये तेरा कितना बचा 600 पूरा गुना करना हो तरे ले में ये तेरा कितना बचा 600 बटा 900 तो 600 बटा 900 कितना हो गया 2 बटे 3 3 बटे 3 कितना है तेरा 3 हजार 4.2 10 की पावर 3 ये देख तेरा कितना बच गया है 1 जार ये 10 की पावर 3 है भी या ये तेरा 8.4 8.4 गुना 10 की गाच चे 8.4 गुस की गाच चे रहे साजी बटार अंसर आगया 2 सुने एक मिनिट 3,000 की पावर 3 है 1 बटे 2 गवार 2 परफेक की अग्जाम कभी है थैंक्यू दोस्तो क्वेशन 33 फोरी का बहुत कॉमन क्वेशन है जिस बच्चे का पढ़ा हुआ है तो बहुत कॉमन लगता है साब कहता है heat can't be itself flow from a body to lower temperature to body at high temperature कहीं कोई दिखेती ने दोस्तों ये क्या है ये second law है और second law में एक चीज और भी है याद करो कि ऐसा कोई engine possible नहीं है जिसकी efficiency 100% हो तेंक यू दोस्तों क्यूशन में 34 जो है ना कि नीट में दो क्यूशन साथ में आते हैं यहां दो क्यूशन साथ होगे कारनोट भी आ गया और आडिवेटी भी आ गया तो मैं आपको पुरा कर देता हूं लो इसमें अगला कूशता है engine की efficiency क्या है तो engine efficiency जो मैं जानता हूं गांट बाण ले यह कभी एक से बड़ा नहीं हो सकता क्यू इफिशेंसी के भी नगेटिव नहीं होते है तो मैं टी वन किसको कहूं किष्कों कोई से कोई फ़रक ने पड़ने वाला एक low temperature होता है तो high temperature अब मेरे पास T1, T2 नहीं है मेरे पास तो V1, V2 है तो मेरे को सबसे पहले अडियाबेटिक के थिरू इसका T1 बाई T2 दिकालना पड़ेगा, तो तो जानता भाई, T V गामा माइनस 1, तो T1 V1 गामा माइनस 1, इक्वल टू T2 V2 गामा माइनस 1, ठीक, ओके डियर, आप निकालो T1 बाई T2 लो, तो T1 बाई T2 क्या होगा रहे, V2 V1 गामा, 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 डाइटोमिक, 7 बटे 5, तो 7 बटे 5 माइनस 1, किता बचा रहे, 2 बटे 5, वाट इज वी टू, 32, तो 32 बटा 1, 2 बटे 5, अब यहां बड़ा तकड़ा फंडार है, 32 का 1 बटा 5 निकाल, 2, 4, 8, 16, 32, 32 इसको यूं सोल्ड करेंगे, इसको यूं स पहले 32 का 1 बटा 5 करेंगे, तो 2, 4, 8, 16, 32, यह कितना हुआ, 2, फिर 2 का स्कार कितना हुआ, 4, तो यह ऐसे सोल्ड करके 4 आगे तेरा, तो T1 बटे T2, 4 बटा 1 होगा, अब 4 बटा 1 है, तो इसको 4 बटा 1 नहीं कर सकते, 1 बटा 4 होगा, यह कोमन सेंस की बात है इसमें, ठीक है एक बटा 4, तो दोस्तो एक माइनिस एक बटा 4 क्या बच गया रहा है, तीन बटा 4, तीन बटा 4 मतले क्या होगी रहा है, 75 यह कोमन सेंस की बात है रही, चार बटा एक तो नगेटी तो होती नहीं रही है, T1, T2 कोई मिनिग नहीं आपर, ओकी थैंक्यू, दोस्तो क्यूशन 35 देखनें बहुत बड़ा लग रहा है, बट ऐसे कुछ तो एक्जाम बहुत इजी होते हैं, देखो डियर एक कर्व दिया, और कर्व से कर्व पूछा देखो, सुनो, आप A से B पर आओ, A से B पर P constant है, ऐसा करो, देखो, इसमें A के गया हो, दूसर अबजेटी नहीं हो सकत हैं, लो आगे मैं आपको प्रूव कर दूँ कि ये सही है, तो B से C किया देखो, B से C ये है, ये किसको बताता है, तरे लिए कर रहा हूं मैं, अनसर आगया है, ये कौन है, तो अगला साप साप पता कर रहा है, तो ये अच्छी प्रोबलम है, इसमें अबजेक्ट देखके क constant से इस gaze का gamma निकालो और gamma दिये हमारे equation की gaze की equal है इसका मतलब एक adiabatic process है और adiabatic process में दोस्तो उस्मा की मात्रा में आप जानते हो जीरो है जो इसका answer भी जीरो आ रहा है और ऐसे person में इसका target ही होता है तो मैं यह थाबित कर दूँगा कि एक adiabatic process है तो adiabatic process दोस्तों अगला साफ कहता है T P की power minus 2 बटा 5 equal to constant ओगे डियर अब मेरा रिस्ता क्या होता है मेरा रिस्ता क्या होता है T gamma P 1 minus gamma equal to constant बता हाँ या ना तो T खाली कर ले T P 1 minus gamma upon gamma क्या gaze दी अगले ने तो खुद देख gaze कोई दी है अगले ने साफ का है एक उस बागती हिलियम है हिलियम दे दी तो हिलियम कोण है monotomy gaze है तो monot gamma क्या होता है 5 बटा 3 तो तेरे सामने सामने T P 1 minus 5 बटा 3 upon 5 बटा 3 T P देख भाई ये 3 ये तेरा क्या है minus 2 बटा 5 और ये तेरे सामने आ गया देख ती ने चे लेगा दो बटा दो बटा दो बटा तीन multiply तीन बटा 5 ये T P माइनस दो बटा 5 T P माइनस दो बटा 5 है तो प्रूव हो गया कि आइडियबेटिक प्रोसेस है और आइडियबेटिक प्रोसेस में आप सब जानते है डीकू इक्विट्य क्या होती है जीरो थैंक यू इस बेस्ट कुशन देखो दोस्तो दो बात याद रखो जो आपने पढ़ाया है टीचर ने पढ़ाया है एक होता आइसो थर्मल प्रोसेस और एक होता आइडियबेटिक प्रोसेस यह आपको याद रखने हैं पढ़े सम्तापी प्रक्रम और दोस्तों प्रक्रम सम्तापी प्रक्रम में जो आइतनाप प्रत्यासता हो पी के बराबर होती है इधर दोस्तों गामा गोना पी के बराबर होती है याद रखने है फिक्स है आईडियमेटिक प्रोसेज की आईतनाफमक वॉलिमेटिक जो आपकी मोडलिस होता है वो होता है पी और आईडियमेटिक में क्या होगी गामा मल्टिप्लाई पी अब यहां गामा क्या है तो तेरे को एक्षिन दिए पी एक्स वी एक्वल टू कॉंस्टेंट लेकिन गामा इक्वल टू वन बाई एक्स पी ए यह लेया यह तरीका नीट का तरीका ज़िए रहे रहा है कुछ लोग इसको बड़ा भी कर लेते हैं पर नहीं करेंगा उसको पड़ पड़ रही है याद रखे समतापी प्रक्रम आइसो थरमल प्रक्रम की मोडूलिस कॉंस्टेंट हो जिसमें an बन रहा है साइकलिक प्रोसेस में तू जानता डि-उ तो क्या हो जाएगगा जी रो तो डीक्यू जो है वो किसके बराबर होगा डीडव्लू के बराबर अब इसका डीडव्लू क्या हो तो बाद की बात है पहली बात बॉट गर गडिव आएगा घुथा उसमा इ एरिया निकाल लो, तो एरिया ये कितना है, ये 100 से 200, दान दे रहा है, 100 से 200, 100, multiply 10 to power 3, ओ लड़के, एक किलो है, multiply 100 से 300, ये 200, ये सी सी है, बाई, सी सी बोले तो 10 की power minus 6, देख, 2, 2, 4, 4, और, 3, 7, ये 6, एक अक्ष्टा बच गया, 20, ये आंसर आ गया, तेरा ये लो, 20 जूर, इसी बात, आदर ने, इस चास में, सी सी नहीं है, सी कुछ नहीं होता है, सी सी को चेंज करना होगा, मिटर क्यू में, 10 to power minus 6, की किलो है, किलो कुछ नहीं होता है, उसको चेंज करना है, 10 to power 3 में, आपके साथ, निके प्रक्षी क्यों आया, क्यों लूप क्या है, N, N, एंटि इनर्जी जीरो जीरो खतम खतम साइकलिक प्रोसेज खतम जीरो जीरो क्या होगा सबिस्तियों में सुनने यह ले थाग्यों दोस्तों क्विश्टन नमर 40 जो कोई क्विश्टन का भाव समझो कि M ग्राम गेस जिसका मॉलिकुलिवेट M है किसी एक नली में वह वी साल से जा रह हमें बस A हाप M, ओ नड़के हाप M V स्कार आएगा रहा है, M, क्विश्टन नहीं आएगा, क्विश्टन नो मॉलिकुलिवेट है वह तो ठिक्स होता है, ओके और यह दोस्तों कनवर्ट होगा N C V DT में, क्योंकि इंट्रलिजी आप जानते हो हमें से क्या होती है, N C V होती ह इसको, इसमें CPI चक्र नहीं पड़ता कोई, अब थोड़ा थोड़ा मोडिफाइक में चीज़ों हो देखो, तो हाप M V स्कार, दोस्तों जो N है, वो क्या होगा, क्या होगा, M upon small M, आज ही पढ़ा है मैंने, given mass upon, उसको मोल करते हैं, C V, अब दोस्तों R में है, तो C V होता R, 1-1 GAMMA, एक मिंट, R सोरी, R, GAMMA-1, R, R upon GAMMA-1, और multiply देखिया क्या है, DT, यहने answer आगया, होगी क्रें, तो मेरे साब से, अब इस पे एक चीज़ और करते हैं, पन, कि J से multiply करना पड़ेगा, कि सारा खेल किसम में होता है, जूल में होता है, अब देख लें दोस्तों, तो D T equal to क्या हो गया, देख, M से में कैसे लाउट कर, K P T L M उपर रहा, V उपर रहा, यह आगया अंसर दोस्तों, second आंसर आगया इसके, तो धन्दे क्लास यहां, मुद्दे की बात यह थी, यहां स्मोल M आयागा पेटे, यहां के पिटल M मत लगए, हाप M U square, N C V, C V होता, R गाउ में हाई ट्रोजन के एनमोल है, अब बरतन का ताप कॉंस्टेंट है, और प्रेशर को दुगना करने के लिए, इसमें एनमोल, और आंतरी कुर्जा, देख, भाइस से इसी बात है, आंतरी कुर्जा, D U बरावर, N C V, D T, एन डबल करेगा, कॉमन सेंस के बात है, इनर्जी भ होता है, देख, V RMS equal to होता है, 3RT upon capital M, और VMP क्या होता है, 2RT upon capital M, बस नसी बात है, कर लेगा, equation 1 बना, equation 2 बना, एक उन दो का भाग दे ले, तो दोस्तों इसका आंसर आ रहा है, बिल्कुत स्पस्ट रूप से, 0.82, तो उसको multiply कर देंगे, तो exact answer क्या आ गया, 1039, एक हजार 21, कुछा देखती बात नहीं, आपको दो formula इसके आद होने, चैसे दिसी बात, V RMS और VMP, equation, simple छट्टी ग्लास की method होगी उसके बात, कब है, जब आपको formula याद हो, okay, thank you, दोस्तों ये ठीक सी problem है रहा है, छोड़ता ही आए, काटने के लिए, अक्सर क्या लगता आदमे को, क यार, V O T के बिच करूए है, तो V O T के बिच करूए है, तो आपने सब जानते हैं, कि V O T के बिच करूए है, straight line होता है, और P वहाँ constant है, तो लड़का कहता है, A पर होचा है, दो पर हो, P constant, लेकिन दोस्तों, वो तो तो तब होता है, जो गुजरता graph मूल बिंदू से, ये graph और इस पॉइंट से, नहीं गुजर रहा है, इस इस graph को अपन ऐसा अपना पड़ेगा, एक line यहां से, एक line यहां से, ये आपका P1 है, ये आपका P2 है, बड़ा सिधा है, जिसके slope कम होती है, ये प्रेशर जादा होता है, इसलिए P1 दोस्तों, P2 से बड़ा है, सुनना, यह आप जो गरबड़ सी होई थी, दोस्तों, ये यहां से नहीं, तो सिधा हम रो देना, ये एक और दो दोनों के प्रेशर बरावर है, छोड़ा बिस्टरब है, यह ये पी वी इकॉल टू एनार्टी के अलावा, अन्ने किसी रूल को फोलो कर रहा है, और slope दोस्तों, जिसके क वी बाई टी किसके बरावर है, वी बाई टी एक बटा टी बरावर नहीं है क्या, तो इननों slope होगी ना, slope जितनी कम होतना है प्रेशर, ज्यादा होता है, समझ गया, ओके थेंक्यू, दोस्तों, कुश्च सर्मूर 44, 44 में देखो ज्यादा दिमाग की दूर है, दोस्तों, CP- माइनस CV इक्वल टू आर पड़ते हैं ना, वहाँ सब जगे क्या होता है, पर मोल, पर मोल, पर मोल होता है, यह क्या कहता है, CP-CV एक M अनुवार की आदर्स गेस की विश्च सर्मा है, दोस्तों, कुछ नहीं करना है, इसमें के पिट लैम का बाग दोस्ते इसे बाव लिए वो तो थी मोलर, यह है ग्राम मोल पिश्च सर्मा, वो तो थी मोल पिश्च सर्मा, यह है ग्राम मोल पिश्च सर्मा, पसले इसे बाव, तो CP-CV एक्वल टू आर पॉन के पिट लैम, ओके, तैंक्यू, आँ तो दोस्तों, आपका फिजिक्स पंच, ग्यार में का आखरी कु अब आप देखो, एक करवड़ाओ, एक स्लोप तो इसकी यह है, और एक स्लोप इसकी, कोमन सेंस की बाद तो यह स्लोप ज़ादा है, तो दो नमर के करवड़ की स्लोप ज़ादा है, जिसकी स्लोप ज़ादा है, उसका गामा ज़ादा है, और गामा दोस्तों ज़ादा है, स् तोके थेंक यू हाँ तो बच्चो टोटल बीस पंच एक तो फिर बार बार कह रहा हूं नाम चेंज वापस पंच की नाम कर रहे हैं दस पहले होगे आज एक ग्यार मां मने फिर सूट कर दिया आपके लिए बार मां मारे साथ ही आज डिसर का सूट किया हुआ है तेरा के बार दोस्तो आज तीन जून है छे जून आते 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 आपके पास सब पहुंच जाएंगे देखना बारा तेरा तक आपके पहुंच जाएंगे प्लीज आपसे नभी दन है प्रिविएस पेपर सोलुशन नीट के फिजिक्स पंच निकाल लो केमेस्ट्री प्रिविएस निकाल रही है वो चाहिए 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन हो 11 फाउंडेशन हो चाहिए टार्गेट हो हर तरस्टे को आपके पने सेस्था एक नया बैस स्टार्ट करती है कहां CLC live.com पे जाएं जैसे लोगडाउन खूल जाएगा यह सारी online classes कनोट हो जाएंगी offline में ओके इसके लावा कोई दिक्कत हो आप मुस्से बात करें 9-287-3-8888 जैसी लसी